वो बॉलिया वोलने हैं एक सी मर्याट चैना वार्ट गेंट अब पास आउट एर हलो अब्रिवन पंजाब के स्री नवजाइंस टीवी में आप सभी का सौगत है और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस ने नशर्मा और आज हम आपको लेके चलेंगे बिग बॉस के हाउस में जी हाँ बिग बॉस का घर बिग बॉस का घर नहीं बलकि लड़ाई का मैदान बन चुका है बिग बॉस के घर में रश्मी देसाई और सिधार शुकला के बीच हो रही छोटी छोटी लडाईयों ने अब बड़ा रूप ले लिया है खाली में एक टास के दोरान रश्मी और सिधार के बीच हो गया एक बार फिर से जगड़ा और उस जगडे के दौरान सिधार शुक्ला ने रश्मी से बोल दी बहुती आपत्ती जनक बाते जिससे रश्मी बहुती ज़्यादा भड़क दली और रश्मी का इतना भड़कना जाही जिता आखे सिधार शुक्ला ने रश्मी को बोल दिया था आसिम की नौकरा दी फिर क्याता रश्मी का गुसा पॉच किया सात्वें अस्वन पर उसके बाद क्याता रश्मी ने सिधाशुकला पर गुस्समे फेक दी गरम चाहे जिसके जवाब में सिधाट ने भी उन पर फेक दी गरम चाहे और ये मामला इतना भढ़ गया कि सल्मान के सामने जब इस मामले को रखा गया तो रश्मी फूट पूट का रोने लगी इतना ही नहीं ये लड़ाई इस कदर भढ़ गई कि रश्मी और शुकला के बीच होने वाली थी फिजिकल फाइट और इस बीच बचाव में शुकला ने अरान की शर्ट फार दी हाला कि उस फटीवी शर्ट के साथ वीकेंड के वार में अरान पूरे टाइम सल्मान के साब ने उसी शर्ट में खड़े रहे लेकिन सल्मान ने नहीं दिया कोई भी रियक्शन इस सब के बाद शो के हो सल्मान खान हो गए कंट्रेस्टन से काफी नाराज सल्मान ने खा कि इस लेवल की लड़ाई मैंने आज तक किसी भी सीजन में नहीं देखी है इतना ही नहीं सल्मान ने ये तक कह दिया कि वो इस सीजन को अब होस नहीं करना चाते है अब देखना ये होगा कि सल्मान खान अगले हफते से इस सीजन को होस करेंगे या फिर वापई मैं सीजन को बोल देंगे टाता बाई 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 तो ये थी बिग बॉफ के घर से जुड़ी अब तक की ख़बरें बाकी की अपडेट्स के लिए देखते रही है मेरे साथ पंजाब के स्री नावुद टैंक्स टीजिए